Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे recruitment for Delhi University DU non teaching post 2021 का ऑनलाइन फॉर्म आप मोबाइल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इससे रिलेटेड वीडियो हम पहले ही एक अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने बात की थी PC से कि आप कैसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो जो क्यूरी आई थी मोबाइल से फिल करने के लिए, तो उससे रिलेटेड वीडियो हम बना रहे हैं। अगर आप मोबाइल से फिल कर रहे हैं फॉर्म को तो आप इस वीडियो को चेक कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी एप्लीकेबल है अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अप्लाई का लिंक भी मिल जाता है, या फिर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर भी लिंक मिल जाएगा jobrasta डॉट कॉम का। वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक करें, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। अब यहाँ पर बात करते हैं फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करते हैं। अब यहाँ पर है ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट। अगर आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं और बीच में फॉर्म को कहीं छोड़ देते हैं तो आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार फिर यहाँ पर रजिस्टर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन ओपन हो जाएगा जो कि है यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस का। इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ें, चेक करें। इसके बाद सबसे लास्ट में आने के बाद इसको डिक्लेयर करके क्लिक here to proceed पर क्लिक करें। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको मिलेगा पर्सनल डिटेल्स सेक्शन। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है। तो सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलता है नाम का, तो name, father name and mother name, ये आप अपने टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग फिल करेंगे। आपका date of birth, date, month and year आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पर जेंडर का। आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है। आपका कोई भी एक ID proof, PAN card, passport, आपका कोई भी एडमिट कार्ड जिसमें आपकी फोटोग्राफ हो, voter ID, ration card, bank passbook, DL या फिर कोई भी वैलिड फोटो आईडी प्रूफ। अब यहाँ पर अगर आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो अपना आधार कार्ड नंबर आप इस सेक्शन में दे सकते हैं। इसके बाद नीचे है आपका एड्रेस सेक्शन, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ लिख सकते हैं। लोकल्टी, आपका लोकल एरिया का नाम लिख सकते हैं, बाकी ये ऑप्शनल है। आपका सिटी, टाउन, विलेज। इसके बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करनी है कंट्री। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आपका स्टेट। स्टेट की लिस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए। आपका जो भी पिन कोड है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं इस कैलेंडर के माध्यम से। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपको ऑप्शन मिलता है मेल आईडी का और आपके मोबाइल नंबर का। तो आपका जो भी active and valid email ID है और मोबाइल नंबर है ये आप फिल करेंगे। बाद में आपको इनको वेरीफाई भी करना होगा, इसलिए फ्रेंड्स ये बिल्कुल एक्टिव होने चाहिए और जब तक इसकी प्रोसेस कंप्लीट नहीं होती ये आपके एक्टिव ही रहने चाहिए, तो इसलिए एक्टिव डिटेल्स को यहाँ पर फिल करें।
इसके बाद अगर आपका permanent and present address same है तो सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक पासवर्ड यहाँ पर जनरेट करना है। पासवर्ड फ्रेंड्स आप जो भी यहाँ पर जनरेट करेंगे उस पासवर्ड में फ्रेंड्स जो कैरेक्टर है वो आठ से तेरह कैरेक्टर का होना चाहिए। एक अपर केस, एक लोअर केस, एक न्यूमेरिकल वैल्यू और एक स्पेशल कैरेक्टर उस पासवर्ड में होना ज़रूरी है। तो जो भी पासवर्ड आप बनाएं उसमें friends upper case, lower case, numerical value और स्पेशल कैरेक्टर को जरूर रखें। कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका जो आंसर है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे मिलता है सिक्योरिटी कोड। आपको यहाँ पर जो ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आप एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप इसमें सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज है इसका प्रीव्यू मिलेगा और यहाँ पर जो भी डिटेल्स आपने फिल की हैं उसको आप वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई और चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कि गलती है आप इसे सही कर सकते हैं। आपको नीचे एडिट का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी आप यहाँ पर इनको टिक करेंगे कि आपने ये सारी डिटेल्स को चेक कर लिया है और आप वेरीफाई कर रहे हैं कि जो भी आप यहाँ पर डिटेल्स को फिल कर रहे हैं ये बिल्कुल सही है, एक्टिव है एंड वैलिड है। इसके बाद ही आप यहाँ से इसको फाइनल सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए नीचे आपको एक साइड में ऑप्शन मिलता है वेरीफाई मोबाइल नंबर और वेरीफाई मेल आईडी। तो आप चाहें तो स्टार्टिंग में, आप चाहें तो बाद में इनको वेरीफाई जरूर कर लें। आपको बस इन पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन मिलेगा या सिक्योरिटी कोड मिलेगा ये आपको फिल करना है और सेंड ओटीपी करना है। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर या आपके रजिस्टर मेल आईडी पर वो आपके ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी आपको डालकर वेरीफाई करनी होगी और ये करना ज़रूरी है। आप, अब ये ज़रूरी नहीं है आप स्टार्टिंग में ही करें, आप चाहें तो बाद में करें, पर इनको वेरीफाई आप ज़रूर कर लें। वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर स्टेट बताना है जहाँ पर आपका जन्म हुआ है, तो आपका डोमिसाइल जो भी आपका स्टेट है वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। इसके बाद आपकी कैटेगरी क्या है, तो आपकी जो कैटेगरी की लिस्ट है वो आपको यहाँ मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो नो करेंगे। इसके बाद अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो यस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। अगर आप यहाँ पर सर्विंग है as a commission officer, government officer या एक्स सर्विसमैन, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं, नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल. अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में सर्व करते हैं तो आप परमानेंट है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हैं या फिर नहीं है, आप इसको सेलेक्ट करेंगे। आपका मैरिटल स्टेटस क्या है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आप फिल करने वाले हैं। यहाँ पर है अब आपका किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको देखिए यहाँ पर मल्टीपल पोस्ट की लिस्ट मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग आप जो भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब आप चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहें तो सिंगल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। हर एक पोस्ट के लिए आपको फीस देनी होगी। तो एक फीस के लिए माने जल्दी जनरल की फीस है हज़ार रुपये मान लीजिए, तो आप तीन पोस्ट भरते हैं तो तीन हज़ार, दो पोस्ट भरते हैं दो हज़ार, ये आपको पे करना होगा। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है वो आप सेलेक्ट करेंगे। अब क्वेश्चन पेपर आप किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद है आपका एग्जाम सिटी या स्टेट। तो सबसे पहले आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे किस स्टेट में आप अपना एग्जाम देना चाहते हैं। इसके बाद उसमें जो आपका डिस्ट्रिक्ट होंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से आपको यहाँ पर अपने जो एग्जाम सेंटर्स हैं वो आपको चूज़ करने होंगे। अब यहाँ पर जो लिस्ट दी गई है वो दी गई है आपको चार सेंटर्स की, तो आपको यहाँ पर चार सेंटर ही चूज़ करने होंगे। तो फ्रेंड्स अपने चारों एग्जाम सेंटर चूज करने के बाद नीचे अब आपका आएगा आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब यहाँ पर देखिए आपका इंपॉर्टेंट क्या है। इंपॉर्टेंट ये है कि जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट के लिए अगर जो भी डिटेल्स आपसे मांगी है, जो क्वालिफिकेशन मांगी है, वो आपको फिल करना जरूरी है। अगर बारहवीं का पास वैकेंसी है तो बारहवीं की डिटेल तक फिल कीजिए, ग्रेजुएशन पास वैकेंसी है ग्रेजुएशन तक फिल कीजिए, दसवीं प्लस कुछ मांगा है तो दसवीं के साथ कुछ अदर डिटेल्स को आप फिल कीजिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको उस पोस्ट के अकॉर्डिंग डिटेल्स को फिल करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर है पास स्टेटस, तो आपको पास स्टेटस बताना है। इसके बाद आपको बताना है ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने जो ये एग्जाम है वो कब पास किया है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद कोर्स या स्ट्रीम में आप टेंथ सेलेक्ट करेंगे। मीडियम ऑफ स्टडी आपका क्या है वो आपको बताना है। यूनिवर्सिटी का नाम या आपके बोर्ड का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अब देखिए सारे बोर्ड के नाम आपको मिल जाएंगे, फिर भी अगर आपको नहीं मिलता है तो एक अदर का ऑप्शन भी है, आप अपने अकॉर्डिंग अदर के ऑप्शन को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग फिल करेंगे तो आपको यहाँ पर लिस्ट में थोड़ा सर्च जरूर करना होगा। ये सर्च करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है रिजल्ट मोड का। तो आपका फ्रेंड्स जो रिजल्ट मोड है वो कैसा है, जिसमें पर, परसेंटेज बेसिस है, सीजीपीए बेसिस है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है टोटल मार्क्स, ऑब्टेन मार्क्स और परसेंटेज। तो आपका एग्जाम कितने नंबर्स का हुआ है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जो भी नंबर्स आपने गेन किए हैं वो आप दे सकते हैं, आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद आपको देना है इंस्टीट्यूट का नाम और आपका एड्रेस। तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है स्कूल का वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर शॉर्ट में एंट्री कर रहा हूँ, आपका जो भी यहाँ पर पूरा एड्रेस होगा वो आप लिख देंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स अब आपको ट्वेल्थ की एंट्री करनी है तो देखिए सेम आपका ऑप्शन है, पास का है, ईयर ऑफ पासिंग का है, आपके यहाँ पर परसेंटेज का है, आपके यहाँ पर मीडियम ऑफ स्टडी का है। तो ये देखिए फ्रेंड्स आपको सेम वही डिटेल्स एंटर करनी है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका ऑप्शन एप्लीकेबल होगा, जो भी आपका ऑप्शन आपको अप्रोप्रिएट लगता है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपका आएगा जो कि है फ्रेंड्स ग्रेजुएट की डिटेल का। सेम यहाँ पर भी आपको आपका पास है, अपीयरिंग है, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेम आपको यहाँ पर आपका देना है ईयर ऑफ पासिंग, इसके बाद कोर्स का स्ट्रीम, यहाँ पर आपने बीटेक, बीए, बीबीए जो भी आपने किया है या फिर नहीं, इनमें से कोई ऑप्शन है तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद सेम आपका मीडियम ऑफ स्टडी क्या है, इसके बाद यूनिवर्सिटी का नाम क्या है, तो आप यहाँ से यूनिवर्सिटी का नाम सर्च कर सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो जैसे मैंने कहा आप अदर भी सेलेक्ट कर पाएंगे। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटीज़ के नेम को सेलेक्ट करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर सेम आपको रिजल्ट मोड देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने total marks, obtain marks, percentage और आपने कहाँ से ही क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है उसका पूरा एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है पीजी डिटेल्स। अगर आप पीजी पास आउट हैं तो आप पीजी की डिटेल दीजिए, नहीं है तो आप यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल कर सकते हैं। ऐसे ही कोई अदर अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करना चाहें कर सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर भी नॉट एप्लीकेबल कर देंगे। इसके बाद नीचे है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स। अगर आप एम्प्लॉयड कैंडिडेट हैं तो आप बता सकते हैं, नहीं है तो आप अनएम्प्लॉयड कर देंगे। नीचे आपको ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है, ये सिक्योरिटी कोड फिल कर कर आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स सेम आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन होगा रिव्यू का। तो आपने यहाँ पर जो भी डिटेल्स फिल की हैं, आपने अपना नाम, father name, mother name, date of birth, आपका जेंडर या इसके अलावा category, person with disability, apply किस पोस्ट के लिए कर रहे हैं, आपकी एग्जाम सिटी, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन सब आपने चेक कर लिया है। आप एग्री करते हैं कि कोई भी गलती नहीं है और उसके बाद ही आप यहाँ से फाइनल सबमिट करेंगे। और अगर आपको लगता है कोई गलती है तो प्लीज़ एडिट वाले ऑप्शन पर जाकर एडिट ज़रूर कर लें। इसके बाद आएगा आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड सेक्शन। तो यहाँ पर अब आपको अपलोड इमेजेस पर क्लिक करना है और अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। तो देखिए फोटोग्राफ, सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे। 10 से 200 केबी का साइज फोटोग्राफ का है, सिग्नेचर का 4 से 30 केबी का है। डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट में अगर आपके पास डीओबी प्रूफ है तो आप 10 की मार्कशीट या सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं और 10 का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। ये है आपके पीडीएफ फॉर्मेट में, तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना होगा। और ऊपर अगर आपको यहाँ पर फोटो एंड सिग्नेचर है, ये आपके जेपीजी फॉर्मेट में है। आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है, इसके बाद फाइल पर जाना है या फिर जो भी ऑप्शन आपके मोबाइल में आता है और वहां से जहां पे आपकी फोटो या साइन सेव है वहां से आप इनको इंपोर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप अपनी फोटो को इंपोर्ट कर लेंगे, देखिए आपको यहाँ प्रीव्यू मिल जाएगा। ऐसे ही अब आपको सिग्नेचर यहाँ पर इंपोर्ट करना है और सिग्नेचर का जो साइज़ है जो गिवन है उसमें ही आप इसको अपलोड करेंगे, उसका प्रीव्यू आपको यहाँ मिल जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है पीडीएफ फॉर्मेट में वो आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबमिट एंड प्रीव्यू का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है सेल्फ वेरीफाइड का। तो यहाँ पर फोटो आपको क्लियर शो कर रही है, सिग्नेचर क्लियर शो कर रहा है, इसके बाद डॉक्यूमेंट क्लियर शो कर रहे हैं। तो आप इसको खुद से सेल्फ वेरीफाइड करेंगे। सेल्फ वेरीफाइड करने के बाद नीचे आपको सिक्योरिटी कोड दिया गया है, सिक्योरिटी कोड एंटर करेंगे। इसके बाद इसको वेरीफाई करके आप अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके तीन ऑप्शन कंप्लीट हो चुके हैं। लास्ट ऑप्शन बचेगा पेमेंट का, और पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपका जो कंफर्मेशन पेज है वो आप निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। फीस आपको यहाँ पर देखिए 2000 देखने को मिलेगी, या फिर आपकी जो भी जितनी पोस्ट आपने सेलेक्ट की है उसके अकॉर्डिंग आपको फीस यहाँ देखने को मिलेगी। इसके बाद पे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन होगा ऑनलाइन पेमेंट का, और उसके बाद आप यहाँ से प्रोसीड करेंगे, ओके करेंगे। आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन होंगे तीन, S B I, I C I C, Paytm, आप कोई भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आप यहाँ पर आपके पास एस बी आई या आई सी आई सी में खाता हो, ये पेमेंट प्रोवाइडर है, आप कोई भी ऑप्शन को चूज कर लें और उसके बाद प्रोसीड कर दें पेमेंट करने के लिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपके सामने मल्टीपल ऑप्शंस हैं, कार्ड के, नेट बैंकिंग के या फिर आपके यूपीआई का। तो इनको ऑप्शन को छोड़ें, कार्ड या नेट बैंकिंग, ये दो ऑप्शन को यूज़ करें, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड सेलेक्ट करें। इसके बाद यहाँ से आपका जो भी कार्ड है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पे नाउ वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फीस का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद अपना जो पेमेंट है वो आप कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ पर पेमेंट जैसे ही आपका वेरीफाई हो जाएगा, इसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट या कंफर्मेशन पेज आप निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। फीस अगर आपकी डिडक्ट होती है और यहाँ पर वेरीफाई नहीं होती है तो दो से तीन घंटे जरूर वेट कीजिएगा, वो वेरीफाई हो जाएगी। और फिर भी नहीं होती है तो आपको नेक्स्ट पेमेंट कर देना है। आपका जो पहला फेल पेमेंट होगा वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। कोशिश करें यूपीआई से पेमेंट ना करें, बाकी आपका पेमेंट यहाँ पर एक बार में ही कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉन टीचिंग पोस्ट रिक्रूटमेंट 2021 का फॉर्म आप मोबाइल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.